दोस्तों रिसेंटली आपने iPhone बाय किया है, WhatsApp यूज कर रहे हो और WhatsApp पे अगर आपको कोई भी फोटो या वीडियो भेजता है और आप यहाँ पे WhatsApp पे तो डाउनलोड कर लेते हो, बट यहाँ पे आप जैसी फोटोज में जाते हो या फिर आप आपके iPhone के गैलरी में जाते हो, वो फोटो और वीडियो आपको यहाँ पे विजिबल नहीं होता है। दोस्तों ये प्रॉब्लम अगर आप भी फेस कर रहे हो तो इसे कैसे रिजॉल्व करना है यही बताने वाला हूँ। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बढ़ते सीधा वीडियो की ओर। देखो सबसे पहले अभी मैंने वीडियो के स्टार्ट में आपको दिखा दिया कि फोटो जो मैंने डाउनलोड किया वो यहाँ पे iPhone gallery में नहीं है। अब करना क्या है इसके लिए दोस्तों, इसके लिए आपको यहाँ पे बॉटम में सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा। कोई भी iPhone आप यूज कर रहे हो ये सेम स्टेप्स आप फॉलो कर सकते हो। सेटिंग्स ऑप्शन ओपन करने के बाद आपने अगर ऑटो डाउनलोड नहीं रखा है, आप ऑटो डाउनलोड करना चाहते हो तो स्टोरेज एंड डेटा में जाके आप यहाँ पे जो सारी चीज़ें आप देख रहे हो मीडिया ऑटो डाउनलोड, इसे आप ऑन कर सकते हो wifi wifi cellular option select करके, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे अब देखो सेटिंग्स में आने के बाद आपको जाना है चैट्स ऑप्शन के अंदर। जैसे ही आप चैट ओपन करोगे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको इसी स्क्रीन पे विजिबल हो जाएगा, बट यहाँ पे आप सेकंड ऑप्शन देख सकते हो, save to camera roll का जो ऑप्शन है वो टॉगल जो है अभी बंद है। तो जैसे ही हम इस टॉगल को ऑन करते हैं हमें कोई भी फोटो या वीडियो रिसीव होगा, अगर वो हम डाउनलोड करते हैं तो हमें वो चीज़ जो है यहाँ पे आगे iPhone gallery में मिल जाएगी। तो ये टॉगल यहाँ पे आपको ऑन कर लेना है। तो दोस्तों अभी जो है यहाँ पे हम एक फोटोज खुद को ही सेंड करके देखेंगे, और जैसे कि मैंने दिखाया था कि ये फोटो अभी जो है डाउनलोड की बट यहाँ पे गैलरी में थी नहीं, जैसे कि आप देख सकते हो। अब नया वाला फोटो हम आपको डाउनलोड करके दिखाएंगे कि यहाँ पे रिसीव होता है या नहीं, तो वेट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे नया फोटो रिसीव हो चुका है, यहाँ पे डाउनलोड करेंगे। अब देखिए सेटिंग चेंज करने के बाद हमने पहली बार फोटो डाउनलोड किया है। अब अगर मैं फोटोज ऑप्शन में जाता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी फोटो विजिबल हो रहा है। तो इसी तरीके से वीडियोस भी आप आपके iPhone gallery में सेव कर सकते हो। दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स आपको भी फॉलो करने हैं अगर आपको आपके iPhone में WhatsApp से डाउनलोड किए हुए फोटोज और वीडियोस iPhone gallery में चाहिए। तो वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा, लाइक जरूर कर देना, चैनल को भी जाते जाते सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.